Both bricks in a building and cell in the living organism are the basic structural unit. तो अगर हम बात करते हैं ब्रिक्स की, मतलब ईंटों की, तो ईंटें एक बिल्डिंग में और सेल एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में उसकी एक बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट है, मतलब विदाउट that वो चीज़ फॉर्म होएगी ही नहीं। The building though build of the similar bricks have a different design, shape and size. तो पूरी अगर हम बिल्डिंग की बात करते हैं तो वो बेसिकली किससे बनती है? वो ईंटों से बनती है। हाँ, इट कैन बी डिफर कि उसका जो डिज़ाइन है, शेप है या साइज़ है वो एक दूसरे से अलग-अलग हो सकता है, बट उसका बेसिक जो स्ट्रक्चरल यूनिट है वो ब्रिक ही रहेगा। Now similarly in the living world organism differ from a one another but all are made up of a cell. तो अगर हम बात करते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स की या लिविंग वर्ल्ड के ऑर्गेनिजम्स की, सो हमें क्या पता है कि वो एक दूसरे से उनमें अंतर है, भेद है, difference is there, but still वो सब क्या है, किसी न किसी सेल से ही कंबाइन करके बने हुए हैं। Now cell in the living organism are a complex living. और जो सेल होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर वो क्या है, these were the complex living being. A hen's egg can be seen easily. It is a cell or a group of a cell. तो नाउ पहेली इज आस्किंग कि अगर हम एक अंडा लेते हैं, मुर्गी का एक अंडा लेते हैं, तो वो तो हमें आराम से दिख जाता है। अब वो सेल है या फिर वो ग्रुप ऑफ अ सेल है।
तो जो हेन का एक एग होता है वो एक्चुअल में एक सेल होता है, बट वो इतना बड़ा होता है कि हम उसे ईजिली देख सकते हैं with your naked eyes. After that the egg of hen represent a single cell and is big enough to be seen by the unaided eye. So here what we actually observe कि अगर हम बात कर रहे थे हेन के एग की तो वो एज अ सिंगल सेल होता है, बट वो इतना बड़ा होता है कि हम उसे बिना किसी माइक्रोस्कोप के भी ईजिली देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखते हो here is a difference between the brick wall and the onion peel. तो अगर आप यहाँ पर देखते हो तो ब्रिक वॉल में और ये एक onion peel, onion peel is basically जो आपका प्याज होता है उसका जो अंदर का वाइट कलर का यू नो एक पील होता है, एक छिलका होता है जो अंदर के साइड, उसको अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे, it's it is an experiment as well, तो आपको वो ऐसे दिखाई देगा। तो आप देख सकते हो कि इन दोनों में काफ़ी सिमिलैरिटी है, दोनों में एक पर्टिकुलर पैटर्न जो है वो फॉलो करता है।